हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board class 11 History के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट बुक के 2024 के एग्जाम्स के लिए। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको haryana board class 11 के किसी भी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या मॉडल पेपर सॉल्यूशन की वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में Playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हो। उसके अलावा एक वेबसाइट है जो आपको काफ़ी हेल्प करेगी, गूगल पर जाकर सर्च कर लेना C C L chapter dot com. इस वेबसाइट पर क्लास 11 के लिए हरियाणा बोर्ड में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उसके अलावा जो है मॉडल पेपर्स विद आंसर की, ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स और साथ में जो है सिलेबस, मार्किंग स्कीम, सारी चीज़ें आपको इस वेबसाइट पर देखने को मिलेंगी, जो कि अगर किसी की नीड हो तो वहाँ पे इस वेबसाइट से आप अपनी प्रिपरेशन बेहतर कर सकते हो। अब शुरू करते हैं। और हाँ, एक और चीज़ है, मैप के रिगार्डिंग भी काफ़ी कमेंट करने वाले हो तुम, पहले ही बता दे रहा हूँ मैप का। मैप की कोई वीडियो नहीं आएगी डेडिकेटेड, दो वीडियो रहेंगी, हिस्ट्री की ये वाली और एक आएगी एमसीक्यू की। अब मैप जो आएगा आपका वो आपको पता होगा कि मैप आ रहा है। एक तो मॉडल पेपर सॉल्यूशन की वीडियो देख लेना, उससे आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा। मैप जो है आपका वर्ल्ड मैप आएगा और उसमें खास तौर पे ध्यान रखनी है, जिन भी सिविलाइजेशंस के बारे में आप पढ़ोगे इनकी जो लोकेशन है वो याद रखनी है, और जो मेन सिटीज है जहाँ पर कोई बड़े पंगे हुए थे हिस्ट्री के अंदर आप पढ़ते हो ना अलग अलग जगह पे, तो उनके जो है वर्ल्ड मैप में उनकी लोकेशन आपको याद रखनी है। डायरेक्ट लोकेशन पूछेंगे तो इजी रहेगा मैप आपके लिए, कोई कंफ्यूजिंग क्वेश्चन नहीं होगा, सीधा क्वेश्चन पूछेंगे और उसका सीधा जवाब आपको मैप के अंदर देना रहेगा। ठीक है, तो उस चीज़ का ध्यान रखना। जो इंपॉर्टेंट जहाँ पे इवेंट हुए थे उन्हीं की लोकेशन खास तौर पे, अ, पेपरों में जो है पूछी जाएगी मैप के, अ, क्वेश्चंस में, तो उस चीज़ का ध्यान रखना, उसको अच्छे से पढ़ लेना है। जैसे मैसोपोटामिया है तो मैसोपोटामिया की लोकेशन बता दो, ऐसे जो है अलग-अलग पेरिस में हुआ था कहीं कोई इवेंट हुआ तो वहाँ की ऐसे लोकेशन पूछेंगे। बाकी मैं मेन मेन जो लोकेशंस रहेंगी उनको हाईलाइट कर दूंगा एग्जाम इनमें जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में, ताकि आपको पता लगता रहे। ठीक है, अब शुरू करते हैं। देखो मैंने अब की बार ये Chapter wise नहीं करे, ये सेक्शन वाइज कर रखी है हिस्ट्री। चार सेक्शन आपकी बुक में कुछ चैप्टरों के बंडल से बना रखे हैं वो इन्होंने एनसीईआरटी वालों ने, तो मैंने भी बंडल के हिसाब से करा दिया। पहला चैप्टर हमारा अर्ली सोसाइटीज वाला सेक्शन जो है, इसमें जो है briefly describe the, uh, describe about the temples of southern Mesopotamia. Mesopotamia के बारे में हमको बताना है, मंदिरों के बारे में, कैसे मंदिर थे, क्या थे। इसमें से जो है लॉन्ग क्वेश्चन आता है आपका। एंड इस, इसी चैप्टर से मेसोपोटामिया वाला जो टॉपिक है ना, इसको अच्छे से करके जाना, बड़ा क्वेश्चन मिलेगा इसमें से, मोस्ट ऑफ टाइम एग्जाम में देखने को मिला हुआ है इसमें से। Describe salient feature of city Mesopotamia, describe the salient feature of city you are situated in Mesopotamia, describe Mari city of Mesopotamian civilization, इनके बारे में हमें डिस्क्राइब यहाँ पे करना है। और मैप के ऊपर भी मेसोपोटामिया की लोकेशन देख लेना, कहाँ से कहाँ तक जो आपको भरनी है। मैप जो है पेंसिल से भरना आपको, कहीं पेन से भर के आ जाओ। What are the relative advantages of canal and railway transportation, क्या एडवांटेज रहते हैं कनाल के और रेलवे के। Explain the various stages of development of the system of science, तो डेवलपमेंट के बारे में बताना है साइंस के सिस्टम के।
Write the main opinion on the development of language, language development के ऊपर ओपिनियन देने हैं। For what Mari city was famous, Mari city जो है जो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन में थी वो किस चीज़ के लिए फेमस थी। What is what is written in Old Testament about Mesopotamia, ये जो बुक है कोई शायद से, इसमें क्या लिखा हुआ है मेसोपोटामिया के बारे में। What was the difference between the Australopithecus, क्या नाम रख रखे हैं भाई, और होमोसैपियंस, तो इनके बीच में क्या डिफरेंस है। What was Gilgamesh in Mesopotamian culture, Gilgamesh क्या है। What was उता उतनापिस्तिम, बड़े अजीब नाम रख रखे भाई इन्होंने तो सारे, चलो कोई ना। तो उतनपिस्तिम ये क्योंकि हिंदी के नाम है ना वो थोड़ी गड़बड़ रहती है, अपनी लैंग्वेज के नाम है या उन्होंने उनकी लैंग्वेज में नाम रखे होंगे, तो इसलिए हमें देखो अपनी लैंग्वेज की थोड़ी आदत सी रहती है ना, ये रहता है, इसलिए नाम थोड़े अजीब लगते हैं हमको। तो ये जो है ये क्या है, according to the Bible, Bible के according the flood was meant to destroy all life on earth. Bible कहती है कि एक बाढ़ आई थी जिससे पूरी धरती जो है तबाह होने वाली थी। However God choose a man, और जो है भगवान ने एक इंसान को चुना नोआ नाम का, to ensure that life could continue after the flood, ताकि बाढ़ के बाद भी जो जीवन है वो चल सके। Noah build a huge boat, आपको ये कहानी सुनी होगी आपने भी कभी ना कभी कि उसने बोट बनाई, सारे जानवर उसमें घुस गए ना, वैसे इसी कहानी सुनी होगी तुमने, वही है ये। Noah build a huge boat an ark, ark नाम की जो है एक बोट बनाई। He took a pair each of all known species of animals, तो उसने जो है जितने भी एनिमल्स के बारे में पता था सबकी जो है स्पीसीज वहाँ पे उस बोट पे टांग दी, बैठा दी ला ला के। And bird on board the ark, और बर्ड वगैरह सब बुला दिए उसी बोट पे, एक ही बोट पे सारी फूड चेन इकट्ठी कर रखी थी। विच सर्वाइव द फ्लड, जिससे जो है सारे जानवरों की एक एक स्पीसीज सर्वाइव कर गई। There was a strikingly similar story in the Mesopotamian tradition. ये जो स्टोरी थी ये बाइबल की थी और सिमिलर स्टोरी जो है हमको मेसोपोटामिया के ट्रेडिशन में देखने को मिलती है। Where the principal character was called ये ज्यूसुद्रा और उतनस्तम, ये जो है इसको इस नाम से भी जाना जाता है और इस नाम से भी जाना जाता है। तो ये सेम स्टोरी है, सेम कंसेप्ट की स्टोरी हमको जो है मेसोपोटामियन ट्रेडिशन में देखने को मिलती है, उसी को कहते हैं ये, ये अजीब सा नाम जो भी है। और इसका जो है ये ज्यूसुद्रा, ये नाम भी जो है आपसे पूछा जा सकता है कि what was Ziusudra, same answer आपको टेपना रहेगा। When Alexander conquered Babylon, Babylon की सभ्यता जो बनी है आपने पढ़ी होगी उसके बारे में। अलेक्जेंडर ने कब जो है उसको जीत लिया था? 331 BCE में जीत लिया था। To which community the king of Mari belonged, Mari का जो राजा था वो कौन सी कम्युनिटी से बिलोंग करता था? What are stele, stele क्या है? Stele are stone slabs with inscriptions और कार्विंग, जिन पर जो चित्रकारी है, कलाकारियाँ हैं कुछ, या जो है कुछ नोटिस डाल रखे हैं, ऐसे कुछ पत्थर मिलते हैं जिनको स्टेल कहा जाता है।
Mesopotamia situated between fill in the blank and fill in the blank river. आपको पता है मेसोपोटामिया का मतलब ही ये है कि दो नदियों के बीच का हिस्सा। तो अब ये जो दो नदियां हैं वो कौन कौन सी हैं, उनके नाम आपको यहाँ पे मेंशन करने हैं। How did the art of writing develop in the Mesopotamia? Mesopotamia में आर्ट के बारे में, ड्राइंग के बारे में कैसे जो है डेवलप हुई वो चीज़, वो मेंशन करनी है। Why do we say that it is the natural fertility and high level of food production that were the cause of early urbanization? तो इसके पीछे क्या कारण था तो बताना है। How did the invention of wheel change the life of early man? शुरुआत में जो इंसान थे जब पहिए बने तो कैसे उनकी ज़िंदगी बदल गई, उसके बारे में बताना है। Why would the early temple have been much like a house? पहले के जो मंदिर थे वो घरों जैसे क्यों होते थे, उसके पीछे रीजन देना है। Where did urban life start? शहरी ज़िंदगी कहाँ से शुरू हुई थी। Why were mobile animals herders not necessarily a threat to town life? तो शहरी ज़िंदगी के लिए वो खतरा नहीं थे जो जानवर पालते थे या वगैरह, तो उसके बारे में बताना है। Describe the various stages in the development of writing method. तो राइटिंग मेथड के में जो जो डेवलपमेंट हुए उनकी अलग अलग स्टेजेस रही हैं, उनके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट जो सेक्शन है आपका वो है एम्पायर्स का। एम्पायर में जो है पहला है what was equest equestrian और knight in the Romanian empire. Romanian empire में नाइट्स जो घोड़े पे जो योद्धा होते थे ना, भाला ठा के चलते थे, वो ऐसे शुरू में चलते थे, तो उनको नाइट्स कहा जाता था रोमानियन एम्पायर के अंदर, उनके बारे में पूछा गया है यहाँ पे। What do you know about the Saint Augustine in Roman empire? Roman empire में जो सेंट अगस्टीन थे उनके बारे में तुमको क्या पता है। What was third century crisis in Roman empire? Third century crisis Roman empire के अंदर क्या थी उसके बारे में बताना है। और रोमन को जो है मैप के ऊपर भी, रोम जो है, रोम सिटी जो है उसको जो है मैप के ऊपर भी कर लेना याद, ठीक है। गूगल पे सर्च कर लेना ये लोकेशन जो मैं बीच बीच में बता रहा हूँ, या लिख लेना कॉपी में जो आपको काम आएंगी। Throw light on the importance of Abbasid revolution, इस रिवोल्यूशन पर की क्या फ़ायदे थे, क्या हुआ। Who are Mongol, Mongol कौन थे। What was Yasa in Mongolian empire, Mongolian empire में यासा कौन था। ऑक्टेवियन कौन था। Who was Amphora in Roman empire, Amphora कौन था। Which king of Rome was called principate, तो प्रिंसिपेट जो है किस राजा को कहा गया रोम के। What war what was equites या फिर नाइट, ये एक ही नाम है, ये अंग्रेजी नाम है, ये अपना लोकल में बाद में नाम रखे गए थे। तो ये जो है क्या होते हैं वो मैंने बता दिया था आपको शुरू में भी। When Saint Benedict monastery was founded, ये जो है काफ़ी बार पूछी जा चुकी है, सेंट बेनेडिक्ट मोनेस्ट्री। तो Saint Benedict monastery was founded in 526 in Italy. वैसे तो इन्होंने पूछा था कब, लेकिन कब अगर बोलोगे तो 526 बीसी में जो है बन गई थी इटली में। कई बार शहर पूछ लेते हैं, इटली में बनी थी, ठीक है ना।
Approximately how many gram consist of one denarius, तो वन दिनारस के अंदर जो है कितने ग्राम होते हैं, तो वो था फोर और half gram of pure silver, उसको जो है वन दिनारस कहा जाता था। ये एज अ ट्रेड में जो है इस्तेमाल किया जाता था। What was Dressel twenty? Dressel twenty क्या है? The Spanish olive oil of was mainly carried in container. जो स्पेनिश ओलिव ऑयल था ना उसको कंटेनरों में भरा जाता था और उसको नाम दिया गया ड्रेसल ट्वेंटी। ऐसा लगता है जैसे कोई मिसाइल का नाम है। What were the condition of slaves in Roman Empire? Roman Empire में स्लेव्स जो गुलाम थे उनके कैसे हालात थे, मेंशन करना है। वैसे जो गुलाम थे हर जगह कहीं के भी पढ़ोगे सेम ही हालात मिलेंगे। Why was the trade so significant to the Mongol? मंगोलों के लिए व्यापार करना जरूरी क्यों था? Which sea was known as heart of Roman Empire? Heart of Roman Empire के नाम से कौन से समुद्र को जाना जाता है? And from where to where to where it spread, और ये कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। The continent of Europe and Africa are separated by a sea, यानी कि यूरोप और अफ्रीका का जो कंटिनेंट है उसको एक समुद्र ने अलग किया हुआ है। That stretches all the way from Spain in the west to Syria in the east. Spain से लेके सीरिया तक पूरे रास्ते में वो बीच में अलग कर रखा है। The sea is called Mediterranean Sea. तो इस ये समुद्र है और इसी को जो है हार्ट ऑफ रोमन एम्पायर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which historian said that Emperor Trajan was dreaming of conquering India. किस हिस्टोरियन ने कहा था कि ये जो राजा था ये भारत को जीतने का सपना देख रहा था? When did Temujin adopt the name Genghis Khan? Changez Khan वैसे ये, लेकिन पता नहीं गंगिस क्या क्यों लिख रखा है, मेरे को आज तक समझ नहीं आया भाई। इन्होंने हिंदी में पढ़ोगे चंगेज़ खां है, इंग्लिश में पढ़ोगे गंगिस खां है। अब तुम इनको चंगेज़ तो बोलने नहीं वाले यहाँ पे, है ना, ये गंगिस ही खां रहेगा। तो बड़ा अजीब मामला है, क्या सोच के नाम रखे हुए हैं, I don't know. Hindi वाले अलग पढ़ लेते हैं, मतलब नाम तो नाम होता है यार, उसको कैसे बदल सकते हैं लोग। चलो कोई ना। अब देखो ये जो है गंगिस खां चंगेज़ खां जो भी है, जहाँ भी पढ़ा है तुमने, ये इसने जो है तैमूजीन ने अपना नाम कब रखा था चंगेज़ खां, ये रखा था बारह सौ छः में। Fill in the blank was the silver coin of Rome. Rome का सिल्वर कॉइन का क्या नाम था जो कि साढ़े चार ग्राम का था, दिनारस, दिनारस। नेक्स्ट सेक्शन है हमारा चेंजिंग ट्रेडिशंस। फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें, economic growth of Europe become slow in the beginning of fourteen century, why? Fourteen century के अंदर यूरोप के अंदर जो इकोनॉमिक ग्रोथ चल रही थी वो कम हो गई थी, उसके पीछे रीजन देना है। Explain the main cause for the decline of feudalism. Feudalism के डिक्लाइन के पीछे क्या कारण थे? Throw light on importance of knight in feudalism. Knight के, नाइट का काफ़ी रोल रहा है एशियन टाइम में, तो नाइट का जो है यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंस थी फ्यूडलिज्म में वो बताना है। Describe the status and importance of nobility in feudalism system. तो यहाँ पे नोबिलिटी की जो है इंपॉर्टेंस और स्टेटस बताना है, कैसा क्या था।
Write the fundamental changes in agricultural technology in medieval Europe. Medieval Europe के अंदर जो है एग्रीकल्चर में क्या क्या बदलाव देखे गए, बेसिक बदलाव जो थे वो क्या देखे गए थे उनके बारे में बताना हमको। What are the contributions made by the Arabs in the field of science and philosophy. Science और फिलोसफी के फील्ड में अरब के लोगों का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, क्या क्या डिस्कवरियाँ करी है उन्होंने, वो बताना है। Describe the salient feature of Renaissance. Renaissance के जो है फीचर्स बताने हैं आपको। What was vassalage in France. Vassalage कौन थे फ्रांस में। What was the Copernicus revolution, ये एक रिवोल्यूशन हुआ था, ये क्या था इसके बारे में मेंशन करना है। Describe feudalism in economic context. Feudalism को एक्सप्लेन करो इकोनॉमिक के कंसेप्ट के according. Give a brief account of Teno Tenochtitlan as a capital of Aztec, तो ये इसके बारे में बताना हमको। Name the king of England who had ruled 11 years without inviting parliament. एक ऐसा राजा था इंग्लैंड का जो 11 साल तक पार्लियामेंट में इनवाइट ही नहीं किया गया, फिर भी उसने राज कर लिया। तो वो था मतलब बेसिकली उसने पार्लियामेंट को बना बुलाया ही नहीं कभी। ऐसे होता है ना जैसे साल में या आज छः महीने में एक मीटिंग होती है सारी संसद वगैरह की उनकी, इसने किसी को नहीं बुलाया, अकेले अपना अपने इस वैग में चले जा रहा था। ये था किंग चार्ल्स फर्स्ट, ठीक है। इसने जो है कोई पार्लियामेंट नहीं बुलाई ग्यारह साल तक, किसी की कोई मीटिंग नहीं, अपनी मर्जी से चल रहा था। To which country Marc Bloch belonged, तो ये मार्क ब्लॉच कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं। Charlemagne Charlemagne what the ruler of which country, ये कौन से देश का राजा है, फ्रेंच का। What was fief in feudalism, fief क्या होते हैं। The lord gave the knight a piece of land, जो राजा था या जो सामंत होते थे ना उस टाइम में, तो वो नाइट को जो है एक जमीन का एक टुकड़ा देते थे, उसको नाम रखा गया था fief, and promise to protect it, और इसको जो है बचाने बचाए रखने का काम भी राजा का ही होता था ताकि कोई बाहरी राजा कब्जा ना कर ले। The fief could be inherited, the land of the fief was cultivated by peasant, और इसको जो है जमीन जो किसान थे वो खेती करते थे, फिर वो फीफ को जो है पैसे देते थे, नाइट को बेसिकली पैसे देते थे, और फिर जो है नाइट अपना जो है रोल राजा के प्रति निभाता था, ऐसा कुछ सीन चलता था। What was manor in feudalism system, manor क्या होते थे। What was tithe, tithe क्या थे। The church was entitled to a tithe share of whatever the peasant produced from their land over the course of the year called a tithe. यानी कि किसान अपने खेत में जो भी उगाएगा उसमें से कुछ हिस्सा, वन टेंथ हिस्सा माना जाता था कि वन टेंथ हिस्सा, यानी कि तुमने सौ किलो अनाज उगाया है तो दस किलो तुम्हें चर्च को दान देना है, जो दान दिया जाएगा, जो हिस्सा दान दिया है चर्च को, उसको नाम दिया गया था थीट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है humanities, humanities word is made from Latin word, कौन से वर्ड से बना है ह्यूमैनिटीज? ह्यूमैनाइटस, तो इस नाम से बना हुआ है। Florence was known as the one of the most intellectual city of, कौन से शहर की है ये? Fill in the blank is the famous work of Leonardo da Vinci, ये सबको पता होगा, मोनालिसा सबसे फेमस पेंटिंग है लियोनार्डो दा विंची की।
Johannes Gutenberg belong to, Johannes Gutenberg, Johannes Gutenberg ये वो बंदा था जिसने प्रिंटिंग प्रेस बनाई थी, यानी कि जो डिजिटल सिस्टम तो बाद में आया था, पहले वो अखबारों में खटखट वो छपना वो सारी चीज़ें वो इसने बनाई थी, जोहान्स गुटनबर्ग की शुरुआत थी वो। तो ये कौन से देश का था? जर्मन। और इसको जो है याद भी रख लेना, जर्मनी जो है कहाँ पे पड़ता है। कुछ मेन जो है ना जहाँ पे जो बड़े लोग हुए हैं वहाँ के जो देश है, खास तौर पे यूरोप में बहुत देश भरे पड़े हैं छोटे छोटे से, तो यूरोप के देशों में से पूछेंगे एक आध फेमस फेमस से जरूर पढ़ लेना, जो पॉपुलरली सुनने को मिलते हैं आपको ना, उनमें से जरूर पढ़ के आना एक बार मैं आपको, ठीक है। Ignatius Loyola founded fill in the blank in 1540, तो इसने क्या बनाया था? सोसाइटी ऑफ जीसस बनाया था। टाइले वाज आर डायरेक्ट, तो ये क्या था? ये एक डायरेक्ट टैक्स था। Famous essayist Cicero was contemporary of, तो किसका था वो? Julius Caesar. Thomas More was belonged to, कहाँ से था? इंग्लैंड से था ये। In London Royal Society was organised in fill in the blank AD, कब था? 1662 एडी में। Cosmographical mystery was written by, किसने लिखा था? जोहान्स केपलर ने। मैंने आंसर इनके इसलिए लिख दिया ताकि आपको ढूंढने में थोड़ी मेहनत कम करनी पड़े, है ना, आपको भी सुविधा रहे थोड़ी सी। In Paris Academy of Sciences was founded in fill in the blank AD. Academy of Science Paris में, ये याद रखना पेरिस फ्रांस की कैपिटल है, जो फ्रांस को याद रख के जाना मैप के लिए। कई सारे इवेंट हुए वहाँ पे, कई सारी चीज़ें भी हैं, काफ़ी फेमस है वो। अकेडमी ऑफ साइंस जो है ये कब बनाई गई थी? 1673 में। In 1516 AD Thomas More published, क्या पब्लिश करा था? Utopia. Compare the condition of life of the French serf और रोमन स्लेव। सैर्फ जो है फ्रेंच में और उनकी लाइफ और रोमन, रोमन में जो स्लेव वर्ड था, मतलब सब बंदी टाइप के लोग थे गुलामी के, तो दोनों में क्या फ़र्क था, कैसे ज़िंदगी में फ़र्क था भी कि नहीं था, वो बताना हमको। Discuss living condition of third order, यानी लोकल मैन जो थे in the medieval European society, जो आम जनता थी वो कैसे रह रही थी, किस तरीके से रहती थी मेडिवल यूरोपियन सोसाइटी में, उसके बारे में बताना है। Why did knight become a distinct group and when did they decline, तो ये कब जो है डिस्टिंक्ट ग्रुप बना और ये कब जो है डिक्लाइन हो गया, मतलब बर्बाद हो गए, खत्म हो गई है, तो उसके बारे में बताना है। Why were Italian towns the first of experience of ideas of humanism, तो ये क्यों बने थे वो बताना है। Fill in the blank was given the title of poet laureate in Euro Rome, तो किसको टाइटल दिया गया था ये? ये था पेट्रेच को। Give the medium of feudalism, medium feudalism के बारे में बताना, मीनिंग, सॉरी मीडियम कह रहा हूँ, मीनिंग ऑफ फ्यूडलिज्म, डेफिनेशन जरूर पढ़ लेना फ्यूडलिज्म की। What is the meaning of Renaissance and explain its cause, Renaissance क्या है, इसके क्या परिणाम है, क्या वो चीज़ें बतानी है, कारण क्या है। नेक्स्ट चैप्टर देखते हैं, चैप्टर तो क्या सेक्शन है, लास्ट सेक्शन हमारा, चार सेक्शन थे आपकी बुक में। सेक्शन है सेक्शन फोर टूवर्ड मॉडर्नाइजेशन, यहाँ पे मॉडर्नाइजेशन की हम थोड़ी बात करेंगे।
Describe the labour movement in Britain during industrial revolution. सबसे आसान सेक्शन मैं कहूँगा यही है थोड़ा सा अगर देखा जाए तो, या मेसोपोटामिया वाला। बीच के दो सेक्शन थोड़े अजीब से हैं, मतलब हार्ड से वर्ड अजीब से दे रखे हैं उन्होंने, क्योंकि अपने देश के तो है नहीं, हमको अजीब लगेंगे ही, ठीक है। बाकी एक बात तो है यार, ट्वेल्थ की हिस्ट्री आसान है 11th वाली से, ये मैंने नोटिस करा हुआ है। बट कोई ना, चलो कोई ना, नेक्स्ट ईयर तुम भी ट्वेल्थ में आ जाओगे, फिर आसान हिस्ट्री पढ़ लेना। वैसे कह रहे हैं किताबें बदलेंगे तो शायद ना भी मिले, भरोसा कुछ नहीं भाई, कह तो रहे हैं किताबें बदलने की अब की बार। Describe the labour movement in Britain during industrial revolution. Industrial revolution के अंदर लेबर की क्या रोल्स रहे हैं वो बताना है। Describe the impact of industrial revolution, इसका क्या इंपैक्ट रहा। पा-, ये लॉन्ग क्वेश्चन है ये, अ, पाँच नंबर आठ नंबर का जो आता पाँच से आठ, आठ का आता आई थिंक तो तुम्हारा, तो वो जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। पॉइंट अच्छे याद करके जाना इनके बारे में, ठीक है। What was gold rush, gold rush क्या था। टेरस न्यूक्लियर, टेरा न्यूक्लियस, इसके बारे में तुमको क्या पता है। Describe the eviction of Cherokee community, तो इसके बारे में क्या जो है बताना हमको। What was माइके सतूरी, ये जो है ना अजीब अजीब से नामों वाले बंदे भरे पड़े हैं और इनके बारे में ही पूछते हैं, उनको पता है भाई तुमको याद तो रहने नहीं वाला, भूल जाओगे बार बार, और ये जो है बार बार इनको ही पूछते रहते हैं। सेटलर वर्ड किसके लिए यूज होता है? The word settler is used for the Dutch in South Africa. South Africa में जो डच लोग हैं उनके लिए वर्ड यूज करते हैं settler. The British in Ireland, Ireland के अंदर, New Zealand and Australia and the European in America, तो इनके लिए जो है सेटलर वर्ड यूज किया जाता है। अलग अलग देशों में अलग अलग टाइप के बंदों के लिए किया जाता है, ठीक है। कहीं तुम सोचो कि एक ही बंदे के लिए, अलग अलग देशों में अलग अलग जो है कम्युनिटी या देश के लोगों के लिए ऐसा जो वर्ड है सेटलर वो इस्तेमाल किया जाता है। Who was Fukuzawa Yukichi? Fukuzawa Yukichi born in an impoverished samurai family. Samurai होते हैं जो तलवारबाजी वाले बंदे होते हैं, तो उसमें इसका जन्म हुआ था। ये इसका बर्थ स्पैम है, यानी कि 1835 में जन्म, 1901 में death. He studied in Nagasaki and Osaka learning Dutch and Western sciences. तो इसने जो है उसका उस, ये सीखा यहाँ पे, उसका सीखा डच में और वेस्टर्न साइंस के बारे में सीखा, फिर इंग्लिश भी सीखी। 1860 में ही went as a translator for the first Japanese embassy to the USA. पहला जो है जापानीज ट्रांसलेटर के तौर में ये गया 1860 में। He established a school that is today the Keio University. Keio University के नाम से जानते हैं, इस स्कूल को इसने बनाया था। He was one of the core member of the Miryoku Art Society of promote Western learning. Western learning को सिखाने के लिए जो बड़ी पॉपुलर जो है सोसाइटी बनी थी उनमें से भी उसका एक मेंबर रहा है। What was the aim of third international? Third international का क्या एम है? न्यूक्लियर फैमिली से तुम क्या समझते हो? In Mesopotamian society the nuclear family was the norm. Although a married son and his family often resided with his parents, the father was the head of the family. यानी कि एक पूरा परिवार जिसमें फादर हेड होगा तो उसको हम यहाँ पे नाम दिया गया था। मतलब एक कह सकते हो कि हंसता खेलता सुखी परिवार जो है उसको न्यूक्लियर फैमिली नाम दिया गया था। नाम से तो ऐसा लगता है जैसे बम्ब वाली फैमिली हो कोई। इंडस्ट्रियलाइजेशन फर्स्ट केम इन, कहाँ पर आया था सबसे पहले? ब्रिटेन में आया था।
What were the major development before the Meiji restoration that made it possible for Japan to modernize rapidly? तो क्या डेवलपमेंट हुई थी उसके बारे में बताना हमको। Illustrate the cause of Chinese revolution, 1911 में चाइनीज चाइना में रिवोल्यूशन जो हुआ था उसके बारे में बताना, उसके पीछे क्या कारण थे। Describe the event of Chinese revolution, क्या इवेंट हुए थे उस टाइम पे वो बताना है। Define the long march in Chinese history, long march के बारे में बताना चाइना में। चाइना तो वैसे पता ही होगा मैप पे, कोई ज़्यादा जरूरत है नहीं याद करने की तुमको, है ना। What did the frontier mean to the Americans, Americans के लिए फ्रंटियर का क्या मतलब था। Why was the history of Australian people left out of history books, तो ऑस्ट्रेलियन जो लोग थे हिस्ट्री जो है बदल दी गई किताबों में से, वो कुछ मामला हुआ था। What were the Sun Yat Sen three principle, तो इसके तीन प्रिंसिपल थे, तीनों के बारे में बताना पड़ेगा। What were the two objective of reformation, reformation के जो है दो ऑब्जेक्टिव क्या थे। What is meant by word native, native से क्या समझते हो। Native mean a person born in place he or she live in, यानी कि नेटिव होते हैं बेसिकली हिंदी में कहे तो निवासी, जहाँ के जैसे आपका जन्म एक गांव में हुआ है या शहर में और आप अभी भी वहीं रह रहे हो, उनको कहा जाएगा नेटिव पीपल, ठीक है। तो वो है ये जो इनका जन्म जहाँ पे हुआ वहीं पे रहता है। Till the early twenty century the term was used by the European to describe the inhabitants of country they had colonized. ये लोग, ये वर्ड इसलिए बनाया गया था क्योंकि अंग्रेज जो थे ना गुलाम बनाते थे दूसरे देशों को, तो उनके लिए ये वर्ड यूज करते थे कि ये लोग नेटिव पीपल हैं, यानी कि यहीं के लोग हैं, तो उनके लिए जो है इसको इस्तेमाल किया जाता था, क्योंकि कॉलोनियाँ बहुत बना रखी थी तो ऐसे तो कन्फ्यूजन हो जाएगा ना वो अपने देश का कि उनका है, तो उसके लिए डिफ्रेंशिएट करने के लिए। When was the Russo Japanese war started and who won it? Russo Russia और जापान की जो वार हुई थी तो उसको जो है ये कब स्टार्ट हुई और इसको कौन जीता था उसके बारे में बताना है। Discuss how daily life was transform at Japan development, तो डेली लाइफ कैसे ट्रांसफॉर्म हुई है जापान की डेवलपमेंट से। Describe the economic and industrial development of Japan, Japan की इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के बारे में मेंशन करना है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपको पढ़ के जाने हैं, इनमें से कई सारे क्वेश्चन एग्जाम में देखने को भी मिलेंगे। हिस्ट्री के अंदर आप चाहो तो टेक्सचुअल क्वेश्चंस भी पढ़ सकते हो, और यहाँ पे ये इस वेबसाइट CCL Chapter dot com, इस पर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखे हुए भी मिल जाएंगे, कुछ के आंसर्स भी आप याद कर सकते हो ताकि आपको थोड़ी सी सुविधा रहे, इसलिए मैंने आंसर लिख दिए थे जब मैं एनालिसिस कर रहा था तभी लिख दिए थे, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा ईजी पड़े याद करने में, कम क्वेश्चन ढूंढने पड़े। बाकी यहाँ पे आपको साइट पे सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, तो यहाँ से आप पढ़ भी सकते हो, वीडियो ऐसे देख लिए वीडियो से भी कर सकते हो क्वेश्चंस, एमसीक्यूज विद आंसर मिलेंगे, उनके आपको आंसर ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बाकी पेपर में यार थोड़ा नामों के ऊपर जो नाम है ना, जो पॉपुलर नेम्स हैं बुक के अंदर, उनको जरूर पढ़ के जाना कि वो बंदा कौन था, उसने क्या बनाया, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे अजीब से देखने को मिलते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन जो है दो तीन सेक्शन है, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन या मेसोपोटामिया वाला सेक्शन जो है उनमें से देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा, सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे आपके। और मैप के रिगार्डिंग मैंने बता दिया है, मैप में यूरोप की मेजर कंट्रीज जो है मेन मेन, जैसे फ्रांस हो गई, ब्रिटेन हो गई, ऐसे जो बड़े बड़े देश हैं जिन्होंने पंगे करे थे ज़्यादा, उनकी लोकेशन पढ़ लेना। मेसोपोटामिया की लोकेशन, ठीक है, वो पढ़ के जानी है आपको।
उसके अलावा अमेरिका, चाइना वगैरह, रसिया, जापान, इनकी लोकेशन आपको पढ़नी है जो आपको हेल्प करेंगी, ठीक है। तो ये लोकेशन है मैप के लिए जो आपको हेल्प कर सकती हैं, और चांसेस है सीधी लोकेशन आएगी तो ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं, शायद 3 नंबर का आएगा आपका मैप I think. बाकी मॉडल पेपर में देख लेना, मॉडल पेपर में भी काफ़ी सारी चीज़ें बता रखी है मैंने, कुछ नए कंसेप्ट के क्वेश्चंस भी हैं वो भी मैंने वहाँ पे समझा रखे हैं कैसे क्वेश्चन आएंगे, ईजी हार्ड। तो वैसे तो ईजी आते हैं, बट आप देख लेना एक बार वीडियो को ताकि आपकी जो क्लियरिटी है वो अच्छी हो सके, आपको सारी चीज़ें समझ आ जाए कि ऐसा ऐसा पेपर आएगा, ऐसी ऐसी डिफिकल्टी लेवल, सारी कुछ वहाँ पे पता लग जाएगा आपको, ठीक है। और अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी चैनल पर आपको नेक्स्ट क्लास में जो है पूरी तैयारी कराई जाएगी, पढ़ाया जाएगा और भी काफ़ी सारे अपडेट वगैरह सब कुछ आपको इसी चैनल पर मिलता रहेगा। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।